खुटोना प्रखन मुख्याली स्थित प्रसिक्षन भवन में हुई मतस्य जीवी सयोग समिती के चुनाओ देर शाम तक वोटिंग का काम जारी रहा मतगनना में देवनाःन मुख्या तथा रंजीत मुख्या के बीच कराम मुख्या था और काफी उठापतक के बीच देवनाःन मुख्या मंतरी सा कोसा ध्यक्स पद पर 51 मतु से जीत दर्ज की हार की खबर सुनते ही भी पक्छी लोगों ने एक जुट होकर प्रखण मुख्याली के मुख्य द्वार पर लोही से बने मेंगेट पर महिलाओ को आगे कर दिया तथा ग्रील को तोरना सुरू कर पीछे से लोगों ने ड्यूटी पर खड़े पुलीस कर्मियों पर पत्थर बरशाना सुरू कर दिया जिसमें एक खोटोना थाना के एसाई योगेंदर यादव बुरी तरह से घायल हो गए भगदर के बीच एसाई यादव के बाय आँख के नीचे पत्थर लगी जिससे उनका पूरा सरीर लहुलुहान हो गिया भीर को तितर बितर करने के लिए पुलीस को बल का पड़ियोग भी करना पड़ा या घटना बीती रात एक बजे की है जानकारी मिलते ही SDM अभिसी कुमार तथा SDPO फुल परास की प्रभात कुमार सर्मा और खोटोना लोकाहा तथा ललमनिया थाना की पुलीस पहच करिस्तिती को संभाला बतादे की कुल 721 मत परे जिसमें देवनारायन मुख्या को 372 था उनके निकटम प्रतिद्वंदी रंजीत मुख्या को 321 मत मिले और 28 मत भोकस भी गए इस तरह देवनारायन सहनी ने अपने निकटम प्रतिद्वंदी रंजीत मुख्या को एकाबन मतों से प्राजित कर अपनी लगातार जीत हासिल की बतादे कि देवनारायन मुख्या 1998 से ही लगातार मतस्य जीवी के मंतरी सकोसा अध्यक्षपद पर बने रहे हैं तो दूसरी और रामचंदर मुख्या अध्यक्षपद के लिए भी चुन लिए गए हैं कि छल बंदी से जिता है वोई से जिता है अध्यक्षपद के लिए रात में बहुत प्रेशानी भी हुई तीन बज़े राधा गम जीत पाएंगे ना उन्हें तो नहीं चलो पहले भागता चलाल चली बाद में वो बक्षा ये खुल ले तो इमन से जीता है बहुत बहुत ध